हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। सो गाइस, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखना और इसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. अब मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइस, हम इस वीडियो में बात करेंगे अदानी पावर लिमिटेड, जो कि ज़बरदस्त कंडीशन में इवन आफ्टर मार्केट जो 600 पॉइंट डाउन थी, जो कि Adani power totally upper circuit पर लॉक हो गया था। बीच में ऑफ कोर्स जो कि यहाँ पर थोड़ा सा फॉल आपको देखने को मिला था, बट इमिडिएटली ये Upper circuit पे दोबारा से लॉक हो गया था और काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन में गाइज कंटिन्यू ऊपर जा रहा है, नया बावन वीक हाई सेट कर रहा है कंटिन्यू। अगर आज की बात करें तो आज भी एक नया बावन वीक हाई सेट किया है, सत्तासी रुपये पच्चीस पैसे आज का हाई है। आज के लो की बात करें तो चौरासी रुपये पाँच पैसे इसका आज का लो है। बावन वीक लो की बात करें तो चौबीस रुपये से उठ के गाइस जो कि सतासी रुपये ऑलरेडी आ चुका है। इसके मैक्सिमम की बात करें तो ऑफकोर्स एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस रुपये के आसपास का शेयर हुआ करता था और एट प्रेजेंट आपको ऑफकोर्स यहाँ पर फ्लक्चुएशन मिला था गाइस, बट अभी थोड़ा सा डाउन अगर आपको मिले तो ट्राई करना चाहिए, ज़रूर ट्राई करना चाहिए। जब से इसकी वैल्यू पचास रुपये हुआ करती थी तब से मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ कि ट्राई कर सकते हैं, ले सकते हैं गाइज, क्योंकि मेरे पास भी एक bundle of share Adani power का एट प्रेजेंट मेरे पास अब मेरे पोर्टफोलियो में है। इवन अभी बात करूं तो डेढ़ सौ परसेंट उसमें प्रॉफिट है अभी भी। सो गाइस, चीज़ें काफ़ी बड़ी होने वाली हैं। अगर आप बात करें अदानी ग्रुप की जितनी भी एंटिटी हैं, आप बात करें अदानी ग्रीन की, अदानी पोर्ट की, अदानी एंटरप्राइज की, गैस की, जितनी भी एंटिटी हैं सारी ऊपर गई हुई है और काफ़ी बड़ी बड़ी न्यूज़ अनाउंस हो रही है अदानी को लेके। और काफ़ी अभी जो अदानी पावर जो कि तीन सौ रुपये, ढाई सौ, तीन सौ रुपये के आसपास घूमता था, वहीं अदानी जो कि अदानी पोर्ट जो कि ढाई सौ, तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास घूमता था, वहीं आज साढ़े सात सौ रुपये को ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है। सो गाइस, चीज़ें काफ़ी बड़ी होने वाली हैं अदानी ग्रुप में। और बात करें अदानी पावर की, सिर्फ यही शेयर बचा हुआ है जो कि जिसकी वैल्यू सौ रुपये से नीचे है एट प्रेजेंट। और हर बार मैं इस चीज़ को रिकमेंड कर रहा हूँ गाइस, ट्राई करें, ट्राई करें, फॉर श्योर ट्राई करें, इसको ले, इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न करें। सो गाइस, पचास रुपये था तब से मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ और अभी भी जिस तरीके से जो न्यूज़ आ रही है ऑफ कोर्स काफ़ी अच्छी सिचुएशन हो रही है। इवन बात करें अदानी पावर की, आज भी एक बड़ी न्यूज़ आई है, वो न्यूज़ क्या है वो भी मैं बताऊंगा। प्लस इसके आज के आई की बात करें, प्लस जब पचास रुपये हुआ करता था तब से मैं आप लोगों को रिकमेंड कर रहा हूँ। और अभी अगर सिचुएशन देखें तो अभी लेने वाली सिचुएशन क्योंकि थोड़ा सा डाउटफुल है, पर अगर आपको मिले अस्सी रुपये के आसपास मिले then for sure you need to try that Adani power. और चीज़ें काफ़ी बड़ी होने वाली है। इवन इसका टारगेट सौ रुपये से ऊपर तो ऑफ कोर्स सेट करके चल सकते हैं अभी भी। सो गाइज, अगर इसकी न्यूज़ पर चलें उससे पहले हम इसके जो कि जो कि इसका चेक कर लेते हैं, जो इसका एनालिसिस ऑफ कोर्स जो कि Adani Power, देखिए Adani Power की स्ट्रेंथ की बात करें तो इसका जो बावन वीक हाई, एक नया बावन वीक हाई हर बार सेट कर रहा है। Company with decreasing promoter pledge, F I I, F P I और institutions decreasing their share holdings, so increasing sorry increasing their share holdings. So guys यहाँ पर चीज़ें काफ़ी बढ़िया हैं। ये company with decreasing promoter pledge, so ये भी काफ़ी बड़ी यहाँ पर स्ट्रेंथ दिख रही है। अगर रिसेंट रिजल्ट की बात करें, growth in operating profit with increase in operating margin year on year and stock gain more than 20% in one month, जो कि 20% से भी ऊपर जा चुका है। Strong momentum price above short medium and long term moving averages. So weakness की बात करें, ऑफ कोर्स अगर मार्केट में है तो वीकनेस भी होंगी। Company with growth cost, growing cost year on year for long term projects. Red flag की बात करें, high interest payment compare to earnings, decline in net profit with falling profit margin quarter on quarter, book value per share deteriorating for past 2 years. And opportunities की बात करें, positive breakout, second resistance, highest recovery from 52 weeks low, stock with low P. So guys threat की बात करें, profit to loss company and degrowth in revenue of profit, uh, profits and operating profit, uh, uh, margin in recent quarter results जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर। अगर बात करें इसकी ऑफ कोर्स गाइज लॉस की बात करें, ये चीज़ें हम देखें तो ऑफ कोर्स जब आप अदानी ग्रीन को देखेंगे तो काफ़ी बड़े लॉस में था उस टाइम पर, और अभी जो अद-, वही अदानी ग्रीन अभी और टोटली प्रॉफिट में है, क्योंकि इसमें जो Adani Power की बात करें तो काफ़ी सारी चीज़ें अभी पाइपलाइन में है, काफ़ी सारे ऑर्डर पाइपलाइन में है। इवन वो जो एनालिस्ट की जो रिसर्च है वो भी मैं दिखाऊंगा। इससे पहले इसके अगर, अ, इसकी अगर बात करें इसके, अ, जो कि अभी एट प्रेजेंट जो करंट जो मार्च वाली सिचुएशन की बात करें तो टोटली यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बाइंग आपको देखने को मिल रही है। सो गाइस चीज़ें काफ़ी बड़े, अ, जो कि, अ, बड़ी चीज़ें होने वाली हैं यहाँ पर। और गाइस इसके अगर सेंटीमेंट की बात करें तो एट प्रेजेंट जो सेंटीमेंट, सेंटीमेंट है वो fifty two, fifty eight percent अभी बाय करने का सजेस्ट कर रहे हैं, thirty eight percent sell, six percent hold करने का सजेस्ट कर रहे हैं। सो गाइस, अ, सो गाइस चीज़ें काफ़ी बेटर होती जा रही हैं अभी, अ, जो Adani Power में। इसके अलावा इसके अगर, अ, जो, अ, रेवेन्यू की बात करें तो इसका रेवेन्यू काफ़ी बेटर है अभी, जो कि ईयर ऑन ईयर काफ़ी इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। ऑफ कोर्स यहाँ पर जो, अ, जो, अ, क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो थोड़ा सा डिक्लाइन यहाँ पर देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी ऑफ, जो कि, अ, अ, सितंबर वाला क्वार्टर इसका टोटली प्रॉफिट में था और एक अच्छा खासा प्रॉफिट इसने अर्न किया था, बट अभी दिसंबर के क्वार्टर में इसने लॉस दिखाया है इवन। तो गाइज, अ, कंपनी अगर काम कर रही है इवन तो लॉस भी होगा, प्रॉफिट भी होगा ऑफ कोर्स। जो कि अर्निंग पर शेयर की बात करें तो अर्निंग पर शेयर में भी इसमें डिक्लाइन आया है। अगर होल्डिंग की बात करें तो गाइज आप खुद देख सकते हैं कि 75% अभी इसमें प्रोमोटर की होल्डिंग है। बात करें इसकी फॉरेन इन्वेस्टर की साढ़े ग्यारह परसेंट होल्डिंग है और जो कि डोमेस्टिक की साढ़े सात परसेंट के आसपास है। पब्लिक के पास सिर्फ 6.15% होल्डिंग है गाइज, पिचहत्तर परसेंट अभी एट प्रेजेंट प्रमोटर की होल्डिंग है। सो काफ़ी बड़ी चीज़ ये यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो ऑफ कोर्स जो फॉरेन इन्वेस्टर में एक परसेंट के आसपास इसमें डाउनफॉल यहाँ पर जो होल्डिंग में देखने को मिल रहा है। सो गाइस न्यूज़ पर चलते हैं। सबसे पहले जो काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, JSW Energy, Adani Power, Ayana and Evergreen Renewables winner in 1.2 GW wind power bid. So guys, according to source, Adani Renewable Energy holding fifteen, fifteen one three hundred megawatt of the auction capacity, quoting the lowest tariff of rupees 2.77 per kilowatt, uh, KWH. So, uh, जो कि इसका जो, जो अभी, uh, ऑक्शन में जो है, जो, जो सबसे लोवेस्ट टैरिफ है जो कि Adani Power का एट प्रेजेंट जो एक, जो कि बड़ा यहाँ पर ऑक्शन हुआ था, उसमें जो सेकंड, सेकंड की बात करें तो अयाना रिन्यूएबल्स पावर है, प्लस, एवरग्रीन पावर मॉरिशस है जो कि 2.78 पर, के डब्ल्यू एच है। जे एस डब्ल्यू का भी ऑफ कोर्स जो कि अभी जो लोवेस्ट है वो Adani Power का यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। सो गाइज ये जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है, अ, Adani Power को लेके। ऑफ कोर्स गाइज चीज़ें अभी काफ़ी बड़ी होने वाली हैं। JSW, Adani Power, Ayana Renewable, Evergreen Renewable has emerged, emerged uh, winners in SECI's pure wind or energy wind energy, uh, uh, energy auction for 1.2 gigawatt, uh, capacity in Karnataka. The auction discovered tariffs significantly below the reserve price, price uh, showing, uh, investor appetite. Uh, however, analysts uh, warn that many of the successful bidders could find the tariff quoted unsustainable unless their borrowing costs are sustainably, uh, sus-, uh, substantially, uh, cheaper. So the last pure wind capacity auction in the country was conducted 18 months ago. According to source, Adani Renewable Energy, uh, holding fifteen one three hundred megawatt of the auction capacity, quoting the lowest tariff of two point seven rupees two point seven seven per. So guys, जो कि लोवेस्ट इसका, इसकी यहाँ पर बिड है ऑफ कोर्स, जो कि लोवेस्ट, बिड है। SECI has put the reserve price bid above which are not entered at rupees 2.99 per kilowatt. So in the last uh, over one year, the government has been keen on in inviting bid of for solar and hybrid. So uh, power project uh, with while uh, pure wind power project power projects have not received much attention, it is expected the auctions will bring the life back into the uh, wind power industry that has been facing the double uh, whammy uh, of uh, payments delay from discoms uh, and COVID-19 related dis- uh, disruptions. Uh, and industry expects expect experts of, on the uh, condition of a an anonymity shared since the project's auctions will come up in Karnataka and given the wind speed and projects uh, cost in the region and tariff in excess of rupees 3.10 kilowatt per hour uh, would be financially uh, sustain sustainable. It is likely that the company that quoted below rupees 2.88 जो कि इससे भी कम है जो कि Adani Power का है 2.77। सो गाइज जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है ये Adani Power को लेके। इसके अलावा अगर एनालिस्ट की बात करें तो ऑफकोर्स एनालिस्ट भी इसको, इसके अलावा एनालिस्ट की बात करें Jatin Gohil, technical and derivative research analyst Reliance Securities, the stock has gained on the back of strength across the power sector. Technically the stock surpassed its long term hurdle zone जो कि 68 to 70 and rose to an 8 year high of rupees 81.95 on March 9 2020. So guys इस यहाँ पर जो टारगेट है वो मोर देन हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट है जो कि एक सौ पच्चीस रुपये तक का इसने टारगेट सेट किया है। इवन अगर बात करें कोटक सिक्योरिटीज़ की तो कोटक सिक्योरिटीज़ ने भी इसमें 91 एंड रुपीज़ 102 तक टारगेट सेट किया है। अगर बात करें यहाँ पर जो कि आईसीआईसीआई डायरेक्ट की जो कि 96 जो कि आ, आ, हो सकता है यहाँ पर डिक्लाइन थोड़ा सा आ, जो कि आ, इस प्राइस के बाद डिक्लाइन यहाँ पर देखने को मिले। अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें वेंचुरा सिक्योरिटीज़ की तो वेंचुरा सिक्योरिटीज़ ने इसका प्राइस जो सेट किया है वो सेट किया है एक सौ बाईस से, और जो कि target the possible target may be 200। So guys दो सौ रुपये तक इसने टारगेट सेट किया है। अगर रेलिगेयर ब्रोकिंग की बात करें तो रेलिगेयर ब्रोकिंग की जो अभी एट प्रेजेंट जो यहाँ पर जो एनएल जो एनएल जो रेलिगेयर ब्रोकिंग ने भी काफ़ी अच्छी यहाँ पर रेटिंग दी है इवन जो कि क्योंकि चीज़ें काफ़ी बेटर हो रही है। इवन Adani Power की बात करें तो गाइस आप अस्सी रुपये के आसपास मिले फॉर श्योर ट्राई कर सकते हैं और एक अच्छा खासा बड़ा सा प्रॉफिट इसमें अर्न कर सकते हैं। बट ये ध्यान रखिए लंबे टाइम के लिए ही ये इन्वेस्टमेंट काफ़ी बेटर होगी। सो लंबे टाइम के लिए इन्वेस्ट करें। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.